नमस्कार दोस्तों, मैं कन्हैया लाल स्वागत करता हूं आपका इस YouTube channel study with kl sir में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं पटवारी भर्ती से संबंधित सूचना न्यूज़। दोस्तों, हो सकता है ये न्यूज़ आपको पता हो, लेकिन बहुत सारे मित्रों को ये न्यूज़ पता नहीं है, इसलिए ये वीडियो बना रहा हूँ। दोस्तों, पटवारी भर्ती परीक्षा को लेकर सरकार का रहा ये फैसला, सरकार ने बहुत बड़ा फैसला किया है, लेकिन उस फैसले के बावजूद अब भी अपनी तैयारी रुकनी नहीं चाहिए। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये बिल्कुल ऑथेंटिक न्यूज़ है। ये न्यूज़ भास्कर पत्रिका में आई है, जो कि आज ही चयन बोर्ड के अध्यक्ष बोले, चयन बोर्ड के अध्यक्ष बोले प्रशासनिक कारणों से फैसला, ये जो फैसला किया गया है पटवारी भर्ती परीक्षा को लेकर, ये प्रशासनिक कारणों से किया गया है। चलिए देखते हैं क्या रहा इनका फैसला। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने मंगलवार को चौंकाने वाले निर्णय लेते हुए एक ही दिन में दो बड़ी भर्ती परीक्षाएं रद्द या स्थगित कर दी। बोर्ड ने 12 दिन बाद होने वाली पटवारी भर्ती परीक्षा स्थगित कर दी। बता दें कि पटवारी भर्ती परीक्षा 10 जनवरी, 17 जनवरी, 10 जनवरी, 17 जनवरी, 24 जनवरी को छह चरणों में होनी थी। 4421 पदों के लिए होने वाली इस परीक्षा के लिए तेरह पॉइंट उनचास लाख से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था, लगभग चौदह लाख, साढ़े तेरह लाख। लेकिन मंगलवार को बोर्ड बैठक में हुए निर्णय के बाद इन्हें झटका लगा। अब इन्हें नई तिथि के इंतजार के लिए इंतजार करना होगा। दोस्तों, अब फिर से पटवारी भर्ती परीक्षा के लिए एक नई तिथि जारी होगी, तब जाके पटवारी भर्ती परीक्षा आयोजित करवाई जाएगी। उसके बाद पटवारी भर्ती परीक्षा को स्थगित करने का निर्णय लिया गया है चयन बोर्ड की बैठक में प्रशासनिक कारणों से। जो प्रशासनिक कारण है उसकी वजह से परीक्षा को रद्द करने का या स्थगित करने का निर्णय लिया गया है। परीक्षा की नई तिथि जल्द ही जारी कर दी जाएगी। माना जा रहा है कि जनवरी में रेलवे की भर्ती परीक्षा से पटवारी भर्ती परीक्षा की तारीख टकराने और पहले घोषित तिथि से पहले पटवारी भर्ती परीक्षा कराने के चलते बोर्ड को यह परीक्षा स्थगित करनी पड़ी। तो इस प्रकार से रेलवे और पटवारी की भर्ती परीक्षाओं की जो तिथियां थी वो आपस में टकराने की वजह से प्रशासनिक कारणों से आयोग ने इस परीक्षा की तिथि को आगे के लिए स्थगित कर दिया है। चलिए इससे संबंधित पटवारी भर्ती परीक्षा पर चयन बोर्ड ने यह कारण बताए। रेलवे भर्ती बोर्ड की नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी भर्ती परीक्षा 28 दिसंबर को शुरू हुई है, जो 13 जनवरी तक चलेगी। पटवारी भर्ती परीक्षा की तिथि रेलवे की भर्ती परीक्षा से टकरा रही थी, इसलिए स्थगित की गई। एक कारण तो ये बताया, और एक कारण है इससे पहले 26 जून 2020 को कर्मचारी चयन बोर्ड ने पटवारी भर्ती परीक्षा की तिथि 28 फरवरी 2021 घोषित की थी। इसके बाद इसे बदलकर 10 जनवरी सत्रह जनवरी और चौदह जनवरी कर दिया था। तो इस प्रकार ये कारण बताया कि रेलवे की भर्ती परीक्षा से पटवारी भर्ती परीक्षा की तिथियां टकराने की वजह से इन्होंने इसको स्थगित किया है। तो दोस्तों, फैसला जो कुछ भी रहे वो अलग बात है, लेकिन अपन को तैयारी नहीं छोड़नी है दोस्तों, तैयारी नहीं छोड़नी है। कभी ना कभी तो परीक्षा होएगी सही, और इसके लिए लगातार पूरे मन से तैयारी में जुटे रहना होगा, तभी हमें सफलता मिलेगी। तो तैयारी मत छोड़िए, परीक्षा जरूर आयोजित होगी, तैयारी जारी रहनी चाहिए। चलिए दोस्तों, इस न्यूज़ में इतना ही। नमस्कार।